हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो फाइनली यूपीपीसीएस का जो मेंस का रिजल्ट है वो आ चुका है। आपके सामने स्क्रीन पर ये मेंस का रिजल्ट है और सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। रोल नंबर 000118 से लेकर रोल नंबर 602719 तक आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं हैं। बेसिकली ये जो आज की तारीख 13 फरवरी और बिल्कुल इसी टाइम थोड़ी देर पहले ही रिजल्ट आया है और आप सभी की नींद उड़ाने इस वक्त रिजल्ट ले आया गया है। 20 तारीख से शुरू हो रहा है, यानी कि 20 फेब से, 20 फेब को मंडे है, सोमवार से शुरू हो रहा है और 9 बजे दो टाइमिंग होती है, एक मॉर्निंग फोरनून और एक आफ्टरनून, जो कि आयोजित किया जाएगा हमारे कहाँ पे, इलाहाबाद में, लोक सेवा आयोग, जो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग का ऑफिस है इलाहाबाद में, और ये है उसकी टाइमिंग बेसिकली लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश। तो जितने भी सफल अभ्यर्थी हैं, कैंडिडेट हैं, उनको ढेर सारी शुभकामनाएं। मज़ा आ गया, मतलब बहुत, मतलब सोचा तो नहीं था कि इतनी जल्दी रिजल्ट आ जाएगा, <laughs> लेकिन काफ़ी जल्दी रिजल्ट आ गया है। अच्छी बात है, आप लोगों के लिए भी बहुत अच्छी बात है। आयोग इस, इस, इस तरीके से बहुत सक्रिय में काम कर रहा है। That's a very very positive thing. So once again ढेर सारी शुभकामनाएं। दूसरी चीज़ ये कि हमने कुछ डिस्कस करते हैं हम लोग, ये आप चीज़ें देख रहे हैं, यहाँ लिखा हुआ है क्लिक करके रजिस्ट्रेशन नंबर और बेसिक डिटेल जो है वो आपको कहाँ मिलेगा, वेबसाइट पे। तो आपको क्या करना है यहाँ पे, let's say कि आप इसमें ऊपर गए, ठीक है, आपको डाउनलोड करनी है कुछ चीज़ें। जैसे यहाँ पे आप जूम करेंगे, मैं जूम करता हूँ तो लिखा हुआ है कि अभ्यर्थियों को आयोग की वेबसाइट यानी कि U P P S C U P dot N I C dot in के होम पेज पर जाएं और आपको यहाँ क्लिक करना है। एक ऑप्शन आएगा click here for download interview letter for P C S exam, ठीक है। तो अब मैं अगर आयोग की वेबसाइट पर जाता हूँ और व्यू ऑल करता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा, एक तो नोटिस आया है 13 फरवरी आज की डेट है, ठीक है, ये है हमारा, ये जो है list of candidate qualified for interview in PCS exam. अगर आ, इसको हम क्लिक करते हैं, 9 फरवरी को 9 आ, ये आया है, एंड डेट इसका है, है ना, तो इसको ऐसे क्लिक करिए, यहाँ पे ये आता है, तो ये सारी की सारी डिटेल खुल जाती है यहाँ पे, ठीक है। और ये है नोटिस रिगार्डिंग इंटरव्यू डेट, ये नोटिस हमारा खुल चुका है, ठीक। तो आपको बेसिकली रिगार्डिंग ये एडवर्टीजमेंट है, लिस्ट ऑफ कैंडिडेट क्वालिफाइड, ठीक है, ये देखिए notice regarding advertisement number, mines inspector, ये कुछ अलग अलग इंफॉर्मेशन है। तो ये जो इन्फॉर्मेशन आपके पास आई है अभी, ये click here for download interview letter for PCS examination, वो तुरंत आयोग की वेबसाइट पे आ जाएगी। और आपको क्या करना है, इसमें अपने जो बेसिक डिटेल्स और आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आपको सबमिट कर देना है ऑनलाइन ही। ऑनलाइन सेव और सबमिट किए गए फॉर्म सेट को डाउनलोड कर लें, जो भी आप सबमिट करेंगे उसको आप डाउनलोड कर लीजिए। इसके अतिरिक्त पदों का विवरण, जाति प्रमाण पत्र, ईडब्ल्यूएस का प्रमाण पत्र, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रितों का प्रमाण पत्र और विकलांगता का प्रमाण पत्र, इन सभी चीज़ों का अगर आपके पास प्रमाण पत्र है उसको पीडीएफ में करके फाइल को अपलोड कर दिया जाएगा और कैंडिडेट को सूचित किया जाता है कि जितने भी कैंडिडेट हैं उसको जो प्रमाण पत्र है वो सूचना को ऑनलाइन के माध्यम से हम अपलोड कर सकते हैं। ठीक है, बात समझ में आ गई आप लोगों को। जैसा मैंने आपको बताया, कुल मिलाकर ये इंटरव्यू 20 तारीख से चालू होगा। 20 तारीख के बाद अलग अलग दिन में किया जा रहा है, जैसे कि 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 सैटरडे संडे छुट्टी है, 27, 28 महीना खत्म, फिर उसके बाद 1, 2, 3, 3 के बाद से सीधे 13 को है, यानी कि कैंडिडेट्स को काफ़ी ज़्यादा टाइम मिल रहा है। जिनका इंटरव्यू 13 को 14, 15, 16 में है वो लगभग 10 दिन का टाइम मिल रहा है, बीच में होली भी है, उसमें छुट्टियों है काफ़ी, और ये इंटरव्यू 21 मार्च तक जा रहा है। ठीक है, यहाँ पे देखने वाली बात यह है कि जो पोस्ट है, जो सेक्शन वाइज, जो पोस्ट वाइज सीट्स है वो कितनी है। देखिए, डिप्टी कलेक्टर की जो सीट है वो कुल पद जो है उनतालीस है, काफ़ी ज़्यादा है। सबसे बड़ी बात कि डीवाईएसपी यानी कि पुलिस उपाध्यक्ष की जो सीट है वो 93 है, तिरानवे सीट्स हैं डीवाईएसपी की। उसके बाद खंड विकास अधिकारी है, फिर जिला पंचायत अधिकारी, जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी और भी अन्य अधिकारियों के पद यहाँ पे मेंशन किए गए हैं। आप आराम से इसको पढ़ सकते हैं, कोई जल्दीबाजी नहीं है इसमें। ठीक है, उसके साथ साथ यहाँ पे दे रखा है कि भाई इनके पदनाम, विभाग का नाम, वेतनमान कितने हो सकते हैं, क्या है, उस हिसाब से आप भर सकते हैं इसमें। ठीक है, पूरे के पूरे पीडीएफ में यही मेंशन किया गया है, सिर्फ और सिर्फ कि भाई आपका इंटरव्यू है वो स्केड्यूल हो चुका है, अब आपको इस तारीख से इंटरव्यू देना है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिख जाएगा आपको। ठीक है, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्लिक करेंगे, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम है। पिछली साल भी हमने कई सारे ऐसे इंटरव्यूज़ किए थे, बहुत सारे हमारे adda247 के पीसीएस चैनल से टॉपर्स निकल कर आए थे। और अ, मैं कोशिश यही करूंगा कि आपके लिए स्वयं मैं जाऊं इलाहाबाद, वहां से इंटरव्यू होस्ट कंडक्ट कराऊं, है ना। तो एक बार पुनः कर सकते हैं हम लोग इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम के लिए आप फॉर्म ज़रूर भरें, नीचे दिया गया है लिंक, उस लिंक पे आप जाएं, क्लिक करें, अपना फॉर्म भरने के बाद अपना DAF, roll number, email ID, mobile number सब सेंड करिए, हम इंटरव्यू स्केड्यूल कराते हैं। और 20 तारीख सही है तो मतलब शुरू हो जाइए, मतलब मॉक इंटरव्यूज़ तो भरने चालू हो जाएंगे, है ना। सो बहुत बहुत शुक्रिया एंड ऑल the best. हम इंतज़ार रहेगा आपके फॉर्म्स भरने का, ताकि हम मॉक इंटरव्यू स्केड्यूल करा सकें। चलिए, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।